आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस Hindi CourseB की पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो से Meera द्वारा रचित पदों का सार व Mukhy Bindu. और इससे संबंधित नोट्स प्राप्त करने के लिए आप मेरी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot Madhu Kalash dot in. कक्षा दस के संपूर्ण पाठ्यक्रम के नोट्स आप मेरी पुस्तक समाधान से भी प्राप्त कर सकते हैं। मेरी पुस्तक समाधान अमेज़ॉन तथा सर्वभाषा डॉट इन पर उपलब्ध है। तो आइए शुरू करते हैं Meera के पदों के Mukhy Bindu. यहाँ कवित्री मीराबाई के दो पदों का संकलन है। इसके पहले पद में Meera अपने आराध्य श्री कृष्ण को कर्तव्य बोध तथा दया का स्मरण करवाती हुई कहती हैं कि जिस प्रकार आपने विभिन्न अवसरों पर अपने भक्तों की पीड़ा को दूर किया और उन पर दया दिखाई, उसी प्रकार मेरी पीड़ा भी दूर करें। अपना उद्धार करने व पीड़ा हरने की प्रार्थना करते हुए Meera कहती हैं, जैसे आपने भरी सभा में द्रौपदी का चीर बढ़ाकर उसे अपमानित होने से बचाया, उसकी रक्षा की, भक्त प्रहलाद को बचाने के लिए नरसिंह का रूप धारण किया, डूबते हुए गजराज को मगरमच्छ के मुख से बचाकर उसके कष्टों को दूर किया, उसी प्रकार मेरे भी सारे दुखों को हर लें, अर्थात सभी दुखों को समाप्त कर दें। दूसरे पद में मीराबाई श्याम की चाकरी करना चाहती हैं ताकि उन्हें इसी चाकरी के बहाने दिन रात श्री कृष्ण की सेवा का अवसर मिल सके। वे प्रतिक्षण कृष्ण के समीप रहना चाहती हैं, उन्हें पाने के लिए अत्यंत व्याकुल हैं और उनकी सेविका बनकर हर समय उनके दर्शन पाना चाहती हैं। श्री कृष्ण की चाकरी करते हुए नाम स्मरण, भक्ति भाव और दर्शन का सुख प्राप्त कर धन्य होना चाहती हैं। अपने हृदय की अधीरता मिटाकर सांसारिक बंधनों से मुक्त होना चाहती हैं। मीराबाई श्री कृष्ण को पाने के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। वे सेविका बनकर उनकी सेवा में हर समय तत्पर रहना चाहती हैं। उनके लिए बाग लगाना चाहती हैं ताकि श्री कृष्ण बाग में भ्रमण कर सकें और वे उनके दर्शन प्राप्त कर सकें। वृंदावन की कुंज गलियों में श्री कृष्ण की लीलाओं का गुणगान करना चाहती हैं। श्री कृष्ण के लिए ऊंचे ऊंचे महल बनाकर उनमें खिड़कियां बनाना चाहती हैं ताकि वे हर पल श्री कृष्ण के दर्शन प्राप्त कर सकें। आधी रात को यमुना के किनारे कुसुम्बी रंग की साड़ी पहनकर श्री कृष्ण के दर्शन करना चाहती हैं। मीराबाई अपने आराध्य श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य की दीवानी हैं और उन पर मोहित हैं। उनके अलौकिक स्वरूप का मनमोहक वर्णन करते हुए कहती हैं कि श्री कृष्ण के माथे पर मोर मुकुट शोभायमान है और पीले वस्त्र उनकी सुंदरता में चार चांद लगा रहे हैं। वन के सफ़ेद फूलों से बनी माला उनके गले में सुशोभित है। वे वृंदावन की कुंज गलियों में मुरली बजाते हुए, गाय चराते हुए घूम रहे हैं। उनका रूप अत्यंत मनमोहक है और वह सबका मन मोह रहे हैं।
मीराबाई की भाषा शैली की अनेक विशेषताएं हैं। मीराबाई की भाषा मुख्य रूप से साहित्यिक ब्रज भाषा है। मीराबाई की रचनाओं में राजस्थानी, पंजाबी, गुजराती आदि भाषाओं का मिश्रण है। मीराबाई की पदावली कोमल, प्रवाहमयी एवं भावानुकूल है। इनके पदों में भक्ति रस तथा माधुर्य गुण है। शांत, करुण, श्रृंगार रस का प्रयोग किया गया है। पद शैली गेयात्मकता से युक्त है। अनुप्रास और रूपक अलंकारों का स्वाभाविक प्रयोग हुआ है। भाषा सरल, सहज व बोधगम्य है। शब्द चयन सटीक है। मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।